So good morning guys और current affairs के रिवीजन वाले वीडियो में सबसे पहले हम पुराने महीने के current affairs का रिवीजन करेंगे। तो पहला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, वर्ल्ड ट्यूना डे कब मनाया गया? ट्यूना मछली होती है और इसको हमने मनाया दो मई को। American Academy of Arts and Science के मानद सदस्य के रूप में किसको चुना गया? तो आंसर होगा शोभना नरसिम्हन को। फिर विशेष श्रमिक ट्रेनों से प्रवासी मजदूरों को लाने वाला पहला राज्य बना कौन सा? झारखंड। अभी आपको पता होगा भारतीय रेलवे ने अलग अलग राज्यों में जो मजदूर फंसे हुए हैं उनको अपने अपने राज्य में पहुँचाने के लिए एक विशेष श्रमिक ट्रेन शुरू की थी। फिर professor BB Lal India rediscovered नाम की ई बुक को रिलीज किया किसने? हमारे जो संस्कृति मंत्री हैं प्रहलाद सिंह पटेल ने। ये जो प्रोफेसर बीबी लाल थे ये महान पुरातत्वविद यानी कि आर्कियोलॉजिस्ट थे और इन्हीं के सम्मान में इनकी अभी सोवी वर्षगांठ पे ये ई बुक जारी की संस्कृत मंत्रालय ने। फिर उम्बारे आंगनवाड़ी नाम की अनूठी पहल शुरू की किस राज्य ने? गुजरात ने। तो लॉकडाउन के दौरान बच्चों को मदद पहुँचाने के लिए शुरू की गई थी ये इनिशिएटिव। फिर समुद्री अभ्यास रिम ऑफ द पैसिफिक की मेजबानी करेगा कौन? तो ये करेगा अमेरिका और ये इसका सत्ताईसवां संस्करण होगा, अगस्त के महीने में होगा ये। एक्चुअली बाई एनुअल एक्सरसाइज होता है, यानी कि दो दो साल में होता है ये। कई सारे देश इसमें हिस्सा लेते हैं और इसकी जो थीम है वो है कैपेबल, एडेप्टिव और पार्टनर्स, यानी कि सक्षम, अनुकूली और भागीदार। फिर है पुणे का जो रक्षा संस्थान है, डिफेंस इंस्टीट्यूट है, उसने संक्रमण मुक्त करने वाला एक माइक्रोवेव स्टरलाइजर बनाया है। क्या नाम है उसका? अतुल्य उसका नाम है। और एक सहयोग नाम से एक एप्लीकेशन भी आया था जो कि सर्वे ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया था कोविड नाइन्टीन से संबंधित जानकारी को एकत्र करने के लिए, कलेक्ट करने के लिए। फिर है किस खिलाड़ी ने सर रिचर्ड हेडली पदक जीता? तो आंसर होगा रॉस टेलर ने, न्यूजीलैंड के प्लेयर हैं ये। फिर है सभी नागरिकों को मुफ्त स्वास्थ्य बीमा प्रदान करने वाला पहला राज्य बना कौन सा? महाराष्ट्र। और महाराष्ट्र के जो मुख्यमंत्री हैं वो उद्धव ठाकरे, गवर्नर हैं भगत सिंह कोश्यारी। और अभी नए चीफ जस्टिस बने थे कौन? बॉम्बे हाईकोर्ट के, तो आंसर होगा दीपांकर दत्त। फिर है क्रिसिल के रिपोर्ट के अनुसार कुल स्थापित अक्षय क्षमता यानी कि टोटल इंस्टॉल्ड रिन्यूएबल कैपेसिटी के मामले में कौन सा राज्य टॉप पे रहा? तो आंसर होगा कर्नाटक। सेकंड नंबर पे तमिलनाडु था और थर्ड नंबर पे था गुजरात। बढ़ते हैं आगे। फिर है प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के अंतर्गत 100 प्रतिशत एलपीजी कवरेज वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो आंसर होगा हिमाचल प्रदेश। ये जो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना है इसकी शुरुआत हुई थी 2016 में और इसे लॉन्च किया गया था उत्तर प्रदेश के बलिया जिले से। फिर है direct benefit transfer pay outs 2019-20 सूचकांक यानी कि इंडेक्स में कौन सा राज्य टॉप पे है? तो आंसर होगा हरियाणा। इसका मतलब ये हो गया कि हरियाणा राज्य सरकार के द्वारा लाभार्थियों के अकाउंट में सीधे पैसे ट्रांसफर किए जाते हैं। हरियाणा की कैपिटल चंडीगढ़ है, मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर और गवर्नर है सत्यदेव नारायण आर्य। फिर आरबीआई ने नया आदर्श वाक्य मोटो लॉन्च किया था। क्या नाम है उस, मतलब क्या है वो motto? Cash is king, but digital is divine. Hindi में बोलेंगे तो नकदी भव्य है बट डिजिटल दिव्य है। फिर विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट 2019 में सबसे ज्यादा प्रदूषित देश किसे बताया गया? तो आंसर होगा बांग्लादेश को। मतलब विश्व का सबसे ज्यादा प्रदूषित देश है बांग्लादेश। भारत इसमें पांचवें स्थान पे आता है और चाइना ग्यारहवें नंबर पे है। शहरों की बात करेंगे, भाई देशों में बात कर ली तो बांग्लादेश आ गया, शहरों में बात करेंगे तो टॉप पे है गाजियाबाद। फिर है NPCI national payment corporation of India ने यूपीआई यानी कि यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस को बढ़ावा देने के लिए किस नाम से एक नया जागरूकता अभियान शुरू किया? तो आंसर होगा यूपीआई चलेगा। एनपीसीआई के एमडी सीईओ हैं दिलीप असबे। फिर वाहनों के लिए यूनिफाइड रजिस्ट्रेशन कार्ड लॉन्च करने वाला देश का पहला राज्य बना कौन सा? मध्य प्रदेश। फिर है किस राज्य में लोसर महोत्सव मनाया जाता है? तो आंसर होगा हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश देखो इसकी दो कैपिटल है, समर कैपिटल है शिमला और विंटर कैपिटल है धर्मशाला। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर हैं ही सही, गवर्नर हैं बंडारू दत्तात्रेय। फिर है मोहम्मद होस्नी मुबारक का निधन हो गया। आपको बताना है ये किस देश के पूर्व राष्ट्रपति थे? मिस्र के, जिसे आप इजिप्ट कहते हो। और इसकी कैपिटल है काहिरा, करेंसी है मिस्र पाउंड और इसके राष्ट्रपति का नाम है अब्देल फतेह अल सीसी। फिर है सांस्कृतिक उत्सव वसंतोत्सव का आयोजन किया गया कहाँ पे? गांधीनगर में, गुजरात के गांधीनगर में। फिर आपको बताना है मास्टर कार्ड का एग्जीक्यूटिव चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा अजय बंगा को, जो कि भी अभी मास्टर कार्ड के चेयरमैन पद पर हैं। ये 1 जनवरी 2021 से इसके एग्जीक्यूटिव चेयरमैन बन जाएंगे। ध्यान से सुनो, अभी तो मास्टर कार्ड के चेयरमैन तो अजय बंगा हैं 2021 से, ये एग्जीक्यूटिव चेयरमैन बन जाएंगे, तो चेयरमैन का पद खाली हो जाएगा। तो फिर चेयरमैन कौन बनेंगे? वो बनेंगे माइकल माइबक, ये भी याद रखना। बढ़ते हैं आगे। तो स्टैटिक क्वेश्चंस की बात करेंगे तो पहला प्रश्न है इम्फाल ये किस राज्य की राजधानी है? तो सिंपल सा है, मणिपुर की है। स्टेच्यू ऑफ यूनिटी के मूर्तिकार का नाम आपसे पूछा जा रहा है, राम वी सुतार। फिर है किस राज्य के डिंडीगुल तालुक को GI Tag मिला? तो आंसर होगा तमिलनाडु। अच्छा, इससे ऊपर वाले प्रश्न में जो था आपका स्टेच्यू ऑफ यूनिटी, ये सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की मूर्ति आपको पता ही है और दुनिया की सबसे ऊंची स्टेच्यू भी है जो कि गुजरात के नर्मदा जिले में स्थित है। इसकी ऊंचाई है 182 मीटर, तो ये भी ध्यान रखना। फिर है किस राज्य की कंदमाल हल्दी को GI Tag मिला है? तो आंसर होगा उड़ीसा। उड़ीसा जिसकी कैपिटल भुवनेश्वर है, नवीन पटनायक मुख्यमंत्री हैं और गणेशी लाल इसके गवर्नर हैं। फिर है किस राज्य के दार्जिलिंग टी और व्हाइट टी को GI Tag मिला था? तो आंसर होगा पश्चिम बंगाल की। पश्चिम बंगाल जिसकी कैपिटल कोलकाता है, कोलकाता हुगली नदी के किनारे स्थित है। ममता बनर्जी मुख्यमंत्री हैं, जयदीप धनखड़ गवर्नर हैं। फिर किस राज्य की तिरूर बीटल लीफ को GI Tag मिला? बीटल लीफ मतलब हो गया पान के पत्ते, तो आंसर होगा केरल। केरल कैपिटल तिरुवनंतपुरम है, पिनाराई विजयन मुख्यमंत्री हैं और गवर्नर कौन है? आरिफ मोहम्मद खान है। नागालैंड की राजधानी पूछी जा रही है। नागालैंड की राजधानी है कोहिमा। फिर है गंगटोक किस राज्य की राजधानी है? तो गंगटोक भी आप बता दो कि सिक्किम की है। सिक्किम की कैपिटल हो गई गंगटोक, मुख्यमंत्री हो गए पीएस गोले और गंगा प्रसाद इसके गवर्नर हैं। फिर है किस राज्य की कुर्ग अरेबिका को GI Tag मिला था तो कुर्ग अरेबिका ये कॉफी है तो आंसर होगा कर्नाटक। और इसके मुख्यमंत्री हैं कौन? बी एस येदियुरप्पा, वाजूभाई वाला इसके गवर्नर हैं, बेंगलुरु इसकी कैपिटल है। फिर है किस राज्य की सिरसे सुपारी को GI Tag मिला तो इसका भी आंसर होगा क्या? कर्नाटक। बढ़ते हैं आगे। तो इंपॉर्टेंट डेज की बात करेंगे तो पहला प्रश्न है विश्व सुनामी दिवस, ये हमने मनाया पांच नवंबर को। राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस हमने मनाया सात नवंबर को। सात नंबर, सात नवंबर को शिशु सुरक्षा दिवस भी मनाया जाता है। और एक कैंसर से याद होगा आपको वर्ल्ड कैंसर डे भी होता है जो हम मनाते हैं चार फरवरी को। फिर है विश्व विज्ञान दिवस, ये दस नवंबर को मनाते हैं। एक नेशनल साइंस डे भी होता है जो हम कब मनाते हैं? अट्ठाईस फरवरी को। फिर है राष्ट्रीय शिक्षा दिवस, नेशनल एजुकेशन डे ग्यारह नवंबर को मनाते हैं। हमारे जो पहले शिक्षा मंत्री थे मौलाना अबुल कलाम आजाद, उनके जन्मदिन को मनाते हैं ये। एक इंटरनेशनल एजुकेशन डे भी होता है जो चौबीस जनवरी को मनाया जाता है, दो हज़ार उन्नीस से मना रहे हैं हम इसे। वैसे चौबीस जनवरी को एक और इंपॉर्टेंट डे मनाते हैं, राष्ट्रीय बालिका दिवस, नेशनल गर्ल चाइल्ड डे। फिर है वर्ल्ड निमोनिया डे, ये हमने बारह नवंबर को मनाया और इसकी थीम क्या थी? हेल्दी लंग्स फॉर ऑल। फिर है विश्व दयालुता दिवस, ये हमने तेरह नवंबर को मनाया। और विश्व मधुमेह दिवस, वर्ल्ड डायबिटीज डे, ये तो आपको याद होगा, ये एग्जाम में भी आ चुका है प्रश्न, चौदह नवंबर को। और थीम क्या रही थी? फैमिली एंड डायबिटीज। फिर है राष्ट्रीय प्रेस दिवस, ये हमने सोलह नवंबर को मनाया था। और सोलह नवंबर को ये आपको याद होगा अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस, इंटरनेशनल डे ऑफ टॉलरेंस भी मनाया जाता है। फिर है world toilet day, world toilet day 19 नवंबर को मनाते हैं और इसकी थीम थी लिविंग नो वन बिहाइंड। और आपको याद भी होना चाहिए 19 नवंबर को एक और चीज मनाई जाती है, राष्ट्रीय एकीकरण दिवस। फिर है यूनिवर्सल चिल्ड्रन डे 20 नवंबर को मनाते हैं। तो गाइज ये था आज का हमारा current affairs का रिवीजन वाला वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो, तो कम से कम इसे एक लाइक करना और कम से कम अपने एक दोस्त के साथ या अगर आपका कोई स्टडी ग्रुप है तो वहां पे एक बार शेयर जरूर कर देना। अब कुछ क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाएंगे, क्वेश्चंस आप लोग लगाना और देखना कितने क्वेश्चंस आप लोगों से बन पा रहे हैं। बाकी हम इनको कल सॉल्व करेंगे। ये रहे क्वेश्चन आपके सामने।